News18 India.
Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren का संकट काल जारी है और घोटाले के दो मामलों में मुश्किलों में घिरे hemant soren की याचिका supreme court ने सुनने से साफ इनकार कर दिया है।
उधर hemant soren की पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा को 5 फरवरी को विधानसभा में फ्लोर टेस्ट पास करना है।
मतलब champai soren को बहुमत साबित करना है, यानी कि अभी सियासी खेला मुमकिन है।
तो झारखंड की राजनीति में भूचाल लाने वाला यह घोटाला क्या है? कैसे एक लिफाफे के खुलने से झारखंड में घोटाले पर घोटाले निकलने लगे हैं।
hemant soren की गद्दी खिसकाने वाले the great land scam की पूरी डिटेल आपको हमारी स्पेशल रिपोर्ट में मिलेगी।
एक घोटाले के आरोप में सूबे के मुखिया को इस्तीफा देना पड़ा, जेल जाना पड़ा। अब उसी मुख्यमंत्री को देश की सर्वोच्च अदालत में भी मायूसी हाथ लगी है। supreme court ने झारखंड के पूर्व सीएम hemant soren की अर्जी पर सुनवाई से साफ मना कर दिया है और hemant soren को हाई कोर्ट का रास्ता दिखा दिया, जिसका मतलब है hemant soren की मुश्किलें कम होती नहीं दिख रही। अभी hemant soren को होटावर जेल की अपर डिवीजन सेल में वक्त गुजारना होगा। जिस झारखंड में hemant soren के पिता शिबू सोरेन का कभी डंका बजता था, जहां शिबू सोरेन उर्फ गुरुजी के एक इशारे पर जन सैलाब उमड़ता था, वहां आज hemant soren की ये दशा हो गई। ये वक्त का सितम है या फिर hemant soren की खता, ये पूरी कहानी हैरत अंगेज है। राजनीति, अफसरशाही और लैंड माफियाओं वाली ये स्टोरी बड़ी सनसनीखेज भी है।
hemant soren की सीएम की कुर्सी चली गई, ये तो सबको पता है, लेकिन वो कितने मामलों में फंसे हैं, क्या इसकी पूरी जानकारी आपको है?
झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren को जेल जाना पड़ा, ये सबको मालूम होगा, लेकिन जिस जमीन के रकबे के फेर में वो फंसे हैं उसका असली मालिक कौन है, क्या आप जान पाए?
hemant soren के ऑफिस के किस कर्मचारी ने कहा था कि बॉस चाहते हैं कि जमीन का सर्वे हो, क्या आपने उस कर्मचारी का नाम सुना है? झारखंड की the great scam story की पटकथा लिखने में कितने आईएएस अफसर लगे, क्या आपको मालूम है?
भ्रष्टाचार का चरम क्या होता है इसे आज आप जानेंगे। चलिए 2 साल पहले देखिए थ्रिलर स्टाइल में the great Jharkhand scam का पूरा किस्सा।
5 मई 2022, रांची, झारखंड।
जैसे ही रात गहराई, रांची की सड़कों पर दंदनाती गाड़ियों का काफिला दौड़ने लगा। इसी तरह हूटर बजाती गाड़ियां देश के अलग अलग 25 ठिकानों पर एक साथ छापेमारी के लिए निकली थी। इन सभी ठिकानों का कनेक्शन एक आईएएस से था, ऐसी रसूखदार अफसर जिसकी झारखंड में तूती बोलती थी। मतलब मामला जितना संगीन उतना ही हाई प्रोफाइल था। तमाम ठिकानों पर दबिश दे रही ईडी यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की टीम रांची के जब एक पते पर पहुंची तो उसके भी होश उड़ गए। ये पता था रांची के बूटी मोड़ के पास हनुमान नगर के सोनाली अपार्टमेंट का फ्लैट नंबर 104। ये पता सुमन कुमार सिंह का था, सीए सुमन कुमार, झारखंड की चर्चित आईएएस पूजा सिंघल का सीए, जिसके ठिकाने पर ईडी को 19 करोड़ 31 लाख नकद मिले। काली कमाई से जुटाए नोटों के इस ढेर को गिनने के लिए 3 मशीनें लगानी पड़ी। सुमन कुमार पूछताछ में जब 19 करोड़ का हिसाब नहीं दे पाया तो उसे गिरफ्तार कर कैश की सुरक्षा में सीआरपीएफ की तैनाती कर दी गई। लेकिन ये 19 करोड़ कैश थे किसके? इसकी निशानदेही छापेमारी के 4 दिन बाद झारखंड की तत्कालीन खनन सचिव पूजा सिंघल की गिरफ्तारी के साथ हुई। पूजा सिंघल पर मनरेगा स्कैम में करोड़ों की हेरफेर के शक में ईडी ने ये रेड की थी। लेकिन इसी छापेमारी के दौरान एक नाम ऐसा भी ईडी के रडार पर आया जिसके तार सीधे सीएम hemant soren से जुड़े बताए गए। ये था पावर ब्रोकर प्रेम प्रकाश, जिसे पुलिस ने हिरासत में लिया था। इस पावर ब्रोकर प्रेम प्रकाश के नाम को जहन में रखिए, क्योंकि इस केस में ये सबसे अहम किरदार है। उधर जांच जैसे जैसे आगे बढ़ती गई, घोटालों की परतें उघड़ती चली गई।
मतलब ये कि 2022 में ईडी ने 10 साल पुराने मनरेगा घोटाले की जांच शुरू की, लेकिन जब जांच आगे बढ़ी तो टेंडर घोटाले का पर्दाफाश हो गया।
टेंडर स्कैम से जांच आगे बढ़ी तो अवैध खनन का मामला सामने आया और इसके बाद घोटाला खुलता ही चला गया। ईडी एक एक कर आगे कदम रखती चली गई।
अवैध खनन के बाद लैंड स्कैम और फिर शराब घोटाला और घोटाले के पैसों की लॉन्ड्रिंग का पूरा सिंडिकेट उजागर हुआ।
मतलब कि आईएएस पूजा सिंघल के खिलाफ लिए गए ईडी के एक्शन से पूरी मनी लॉन्ड्रिंग की चेन बनती चली गई।
ईडी के मुताबिक रांची नगर निगम के टैक्स कलेक्टर दिलीप शर्मा ने यह शिकायत दर्ज करवाई थी। एफआईआर में प्रदीप बागची नाम के आदमी को आरोपी बनाया गया। आरोप ये कि प्रदीप बागची ने फर्जी दस्तावेज बनाकर सेना की जमीन पर कब्जा कर लिया था। ये जमीन तकरीबन 4.5 एकड़ की है।
सेना की जमीन को हड़पने की हिम्मत जमीन की दलाली करने वाले भर की नहीं हो सकती थी। मामला आर्थिक अपराध का था, इसलिए थाने से शुरू हुआ केस ईडी के पास पहुंचा। ईडी की तफ्तीश में एक बड़ा नाम आया। ये नाम था आईएएस छवि रंजन का। 14 अप्रैल 2023 को छवि रंजन के जमशेदपुर वाले ठिकाने पर ईडी के जांच अधिकारी जा धमके। उसी रोज प्रदीप बागची समेत 7 लोग दबोचे गए, क्योंकि जब जमीन की खरीद फरोख्त प्रदीप बागची ने की थी तब छवि रंजन रांची के उपायुक्त थे। जमीन के इस सौदे में उनकी संलिप्तता साबित पाई गई। रांची में ये जमीन कहां है, इससे भी जानिए। रांची के बड़गाई अंचल के बरियातू इलाके में 8.46 एकड़ साइज की जमीन है। इसमें 12 प्लॉट हैं। जमीन को पत्थर की बाउंड्री बनाकर घेरा गया है। इस जमीन पर कोई बड़ा निर्माण तो नहीं हुआ है, लेकिन एक गार्ड रूम और एक आउट हाउस बनाया गया है। सेना के पास ये जमीन कैसे पहुंची थी, इसकी डिटेल ये रही। ईडी की जांच के मुताबिक सेना की जिस जमीन का घोटाला हुआ, रिकॉर्ड्स में जिसे झारखंड में खतियानी कहते हैं, उस पर प्रमोद नाथ दास गुप्ता का नाम था। उनके निधन के बाद उत्तराधिकारी के तौर पर यह जमीन मालती राव कर्नाट को मिली थी। साल 1943 से जमीन सेना के पास लीज पर थी। बाद में इस जमीन की मालिक मालती राव के पुत्र जयंत कर्नाट बने। तब इस जमीन को लेकर कोर्ट में लंबे समय तक मामला चला था। आखिर में प्रदीप बागची इस जमीन का फर्जी मालिक बन बैठा, जिसे मोहरा बनाकर प्लाट के 4.5 एकड़ जमीन की खरीद में घोटाला किया गया। ईडी की जांच के मुताबिक Jagat Bandhu tea estate private limited के मालिक दिलीप घोष और कारोबारी अमित अग्रवाल ने जमीन प्रदीप बागची से खरीदी। जांच में पता लगा कि जमीन की सरकारी कीमत 0.75 करोड़ थी और इसे 7 करोड़ में बेच दिया गया, जो कि सरकारी रेट से काफी कम था। जांच में पाया गया कि फर्जी मालिक प्रदीप बागची के खाते में महज 25 लाख रुपए पहुंचे थे। रजिस्ट्री पेपर पर शेष राशि का जिक्र किया गया था, उसमें घालमेल पाया गया।
बड़ी धांधली, जालसाजी का गजब तरीका। ये मामला सिर्फ एक प्लॉट खरीद में धांधली का नहीं था, बल्कि झारखंड में इसी तरीके से बड़ी बड़ी लैंड डील की जा रही थी।
ईडी की जांच में सामने आया कि इस जमीन को फर्जी हस्ताक्षर के चलते इसके खरीद साल को 1932 बनाया गया और उसके बाद 90 साल बाद 2021 में प्रदीप बागची ने इसी जमीन को अपना बनाकर बेच दिया।
फर्जीवाड़ा करने वाले प्रदीप बागची को अप्रैल 2023 में ईडी ने गिरफ्तार किया।
उनसे पूछताछ के बाद 7 लोग रडार पर आए, जिसमें 2 सरकारी कर्मचारी थे, जिसमें एक का नाम अफसर अली तो दूसरे भानु प्रताप सिंह थे।
5 लैंड माफिया और 2 सरकारी कर्मचारी पूरे राज्य भर में जमीन हड़पने का रैकेट तो चला नहीं सकते थे। जब जांच आगे बढ़ी तो पता लगा कि रजिस्ट्रार ऑफिस के भी कुछ सरकारी अफसर इस पूरे गोरख धंधे में पार्टनर थे।
इसी दौरान जांच टीम को इसी जमीन घोटाले में प्रेम प्रकाश के जुड़े होने की पुष्टि हुई। ये प्रेम प्रकाश वही था जो आईएएस पूजा सिंघल के मामले में दबोचा गया था। hemant soren के खास प्रेम प्रकाश को 2022 में ईडी ने गिरफ्तार किया।
मामले में कुल 14 लोग शिकंजे में आ चुके थे। छापेमारी के दौरान कई सबूत जुटाए जा चुके थे। जांच एजेंसी जमीन घोटाले की जड़ तक पहुंचने के जतन कर रही थी। तभी पूछताछ के दौरान राजस्व उपनिरीक्षक पद पर रहा भानु प्रताप सिंह टूट गया। भानु प्रताप ने ईडी को बताया कि जमीन के सर्वे का ऑर्डर बॉस ने दिया था। ऑर्डर सीएम हाउस से आया था। ऑर्डर देने वाले का नाम उदय था। उदय ने ही बॉस कौन है पूछने पर hemant soren का नाम लिया था। इसकी तस्दीक सर्किल ऑफिसर मनोज कुमार के बयान से भी हुई, जिसने बताया कि सर्वे का ऑर्डर बॉस यानी hemant soren ने दिया। दो सरकारी कर्मचारियों के बयान मेल खा चुके थे। उधर झारखंड मुक्ति मोर्चा से निष्कासित पूर्व कोषाध्यक्ष रवि केजरीवाल ने अपने बयान में प्रेम प्रकाश को हेमंत का करीबी बताया। रवि केजरीवाल ने यह भी बताया कि hemant soren के कार्यकाल में पंकज मिश्रा ने संथाल के क्षेत्रों से पत्थर और बालू खनन से आने वाले रुपयों को प्रेम प्रकाश को देने की बात भी कही थी। पंकज मिश्रा तब hemant soren के विधायक प्रतिनिधि थे। घोटाले के दो मामले में तमाम किरदार एक दूसरे से जुड़ रहे थे। इनके कनेक्शन सीधे hemant soren से निकले तो ईडी ने पंकज मिश्रा के घर छापा मारा, जहां ईडी की टीम को एक लिफाफा मिला। उस बंद लिफाफे को खोलने पर hemant soren की बैंक पासबुक और उनकी चेकबुक के साथ दो साइन किए चेक मिले। ईडी के पास गवाह थे, सबूत थे, फिर क्या था, hemant soren को समन भेजे जाने लगे। 10 बार समन भेजने के बाद भी जब hemant soren ने जांच में सहयोग नहीं किया, तब उनके बयान दर्ज कराने के लिए 29 से 31 जनवरी तक का समय दिया गया था। ये पूछताछ रांची में होनी थी, लेकिन hemant soren के दिल्ली आने की खबर उड़ी। ईडी की टीम ने उनके दिल्ली के आवास 5/1 शांति निकेतन पर डेरा डाल दिया, मगर hemant soren यहां भी नहीं मिले। जबकि hemant soren के इस पते से 36 लाख रुपए, एक लग्जरी गाड़ी और कुछ दस्तावेज ईडी की टीम ने जब्त कर लिए। उधर झारखंड में hemant soren लापता है के पोस्टर तक लग गए। 30 जनवरी की रात रांची से दिल्ली तक लुका छिपी का खेल चलता रहा। 40 घंटे गायब रहने के बाद hemant soren अचानक 31 जनवरी को रांची में अपने आधिकारिक आवास पर अवतरित हो गए और उन्होंने लापता होने के सवाल पर यह जवाब दिया।
बोलने देना यार।
सर दिल में तो हमेशा है, लेकिन फिजिकली कहाँ थे सर?
hemant soren के घर पर ईडी मौजूद थी, उनसे पूछताछ हुई, जिसके बाद hemant soren ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया, जिसके साथ hemant soren का नाम झारखंड के उन मुख्यमंत्रियों की फहरिस्त में शामिल हो गया जो अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए। 23 साल पहले बने झारखंड में अब तक रघुबर दास इकलौते सीएम हैं जो 5 साल तक सीएम की गद्दी पर विराजमान रहे। एक तरफ hemant soren की जेल जाने की तैयारी थी तो दूसरी तरफ उन्हें मुख्यमंत्री पद पर भरोसेमंद की तैनाती की चिंता भी खाया जा रही थी। सीएम की रेस में कभी उनकी पत्नी कल्पना सोरेन तो कभी उनकी भाभी सीता सोरेन का नाम आगे माना जा रहा था। सारी अटकलों से अलग champai soren का झारखंड के सीएम के पद पर राज तिलक कर दिया गया, मगर झारखंड में सत्ता का खेल खत्म नहीं हुआ है। विधायकों की परेड चल रही है। जब तक champai soren बहुमत साबित नहीं कर रहे तब तक झारखंड में खेला होने के अनुमान लगाए जा रहे हैं। लेकिन इस राजनीतिक खेला से अलग एक तल्ख हकीकत यह है कि भ्रष्टाचार का भूत अलग अलग भेष में हमारे सिस्टम पर सवार रहा है। तभी तो जांच एजेंसियों के हरकत में आने भर से हड़कंप मच जाता है। आने वाले दिनों में कितने सत्ताधीश अपनी गद्दी से बेदखल होते हैं, देखना दिलचस्प होगा।